हेलो फ्रेंड्स, तो आज फिर से मैं लेके आ गई हूँ आप लोग के लिए एक और मज़ेदार सा Chinese drama. तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। तो बढ़ते हैं अपनी ड्रामा की तरफ। ड्रामा के स्टार्ट में हमारी फीमेल लीड हुई को दिखाया जाता है जो कि बहुत बुरी तरह से रो रही होती है। उसके डैड ज़मीन पर पड़े होते हैं, उसकी काफ़ी ब्लीडिंग हो रही होती है। तभी उसकी मॉम को दिखाया जाता है जो कि ऊपर से गिरती है और उसकी मॉम डैड दोनों की डेथ हो जाती है। वो अपनी मॉम डैड को लेके बहुत बुरी तरह से रो रही होती है। तभी सामने से एक लड़की को दिखाया जाता है जिसने फेस पे मास्क लगाया होता है और इसी के पास आ रही होती है। तो इसको देख के बहुत ज्यादा डर जाती है और वो कहती है कि तुम कौन हो, तुम मेरे करीब क्यों आ रही हो। और उसके मास्क उतारने पर वो उसे बोलती है कि तुम्हारा फेस बिल्कुल मेरी तरह क्यों है। तभी वो उसके करीब आते हुए उसको बोलती है कि मैं आज से हुई हूँ कि डैड के ऑयल पेंटिंग की एक फैक्ट्री है और मॉम एक राइटर। ये सब सुन के हुई बोलती है कि ये तो मेरे मॉम डैड है, तुम ऐसे सब कुछ मुझसे छीन नहीं सकती। उसे बोलती है कि अब तुम्हें समझ में आया कि मैं तुम्हारे जैसे क्यों लग रही हूँ। और तभी वो उसको नाइफ से मारना चाह रही होती है, मगर हुई वहां से भाग जाती है। मैंग बोलती है कि अब की बार तुम नहीं बचोगी, मैंने हमेशा तुम्हें दोस्त समझा, मगर तुमने क्या किया, तुमने एक गरीब लड़की समझकर तुमने मुझे हमेशा नीचा दिखाने की कोशिश की है। तभी वो उसको नाइफ से हिट करती है। और नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है जब हुई हॉस्पिटल में होती है और वो अपनी फेस सर्जरी करवाती है। नर्स उससे पूछती है कि आपको अपना न्यू फेस पसंद आया, जिस पे हुई बोलती है कि मुझे क्यों नहीं पसंद आएगा, बहुत अच्छा है। वैसे भी मुझे इस फेस की कोई ज़रूरत नहीं थी, मगर ये मैंने सिर्फ मैंग से बदला लेने के लिए, जिसने मुझसे सिर्फ मेरे माँ बाप नहीं बल्कि मेरा प्यार भी छीन लिया। और अब मेरी ज़िंदगी का कोई भी मकसद नहीं सिवाय इससे कि मैं मंग से उस सब चीज़ों का बदला ले सकूं। और तभी सामने वॉल पे पिक्चर लगी होती है जिसमें से वो एक बच्चे और मैंग की पिक्चर निकालती है और वो बोलती है कि मुझे अपनी कार्रवाई यहीं से स्टार्ट करनी होगी। और तभी वो लाइटर से उस पिक्चर को आग लगा देती है। नेक्स्ट सीन पार्टी का दिखाया जाता है जब हुई पीछे बैठी होती है और सामने ही मैंग अपनी फ्रेंड्स के साथ खड़ी होती है। मैंग की फ्रेंड उसकी काफ़ी तारीफें कर रही होती है कि मिसेस जियांग तो बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है, उनका ड्रेस भी काफ़ी एक्सपेंसिव लग रहा है। फिर मैंग बोलती है कि जी ये मेरे हस्बैंड ने मुझे एनिवर्सरी में गिफ्ट किया होता और हुई गुस्से से ये सारी बातें हजम कर रही होती है। और तभी वो कुछ सोचते हुए वहां से उठ के मैंग के बेटे के पास आके बैठती है और उसको कुछ स्वीट्स ऑफर करती है, जिसपे वो बच्चा बोलता है कि मुझे मॉम ने मना किया है कि किसी से कोई खाने की चीज़ नहीं लेनी, जिस पर वो बोलती है कि तुम्हारी मॉम तो नहीं देख रही तुम्हें, तो तुम ये कैंडीज रख सकते हो। और तभी वो बच्चा उससे कैंडीज ले लेता है और इसके बाद अपनी बात शुरू करते हुए हुई उसे बोलती है कि मैं जानती हूँ कि तुम्हारी मॉम तुम्हारी पेंटिंग क्लासेस के लिए कोई टीचर हायर करना चाहती है और तुम जानते हो कि मैं ऑयल पेंटिंग को बहुत अच्छे से टीच करती हूँ और अगर तुम मेरे पास पढ़ोगे तो तुम्हें डेली ऐसी कैंडीज मिलेंगी। तुम अपनी मम्मा से रिक्वेस्ट करो ताकि मैं ही तुम्हारी पेंटिंग क्लासेस लूँ, इस तरह से हम दोनों बहुत ज़्यादा फन करेंगे। और तभी नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है जब हुई और मैंग बैठे होते हैं और मैंग उसे बोलती है कि मैं तुम्हें हायर तो कर लूँ अपने बेटे की टीचिंग के लिए, मगर मुझे बहुत अच्छा काम चाहिए, जिस पे वो बोलती है कि आप बेफिक्र रहें। ये उसको अपना नाम फुयान बताती है और कहती है कि आप फुयान पर ट्रस्ट कर सकते हैं क्योंकि मैं और भी ऐसे बच्चों को ट्यूशन करवा चुकी हूँ, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। तभी मैंग एक बैग पैसों का खोल के उसके सामने रखते हुए कहती है कि अगर तुम मेरे बेटे को अच्छे से ट्यूशन पढ़ाओगे तो ये सब कुछ तुम्हारा होगा।
तभी हुई सोच रही होती है कि जब स्कूल टाइम्स में एक मरतबा मैंग के पास पैसे नहीं थे और उसकी क्लास फेलोज उसको बुली कर रही होती है और तब कोई और नहीं बल्कि हुई ने ही उसका साथ दिया था। इसके बाद प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जब हुई मैंग के आगे हाथ बढ़ाते हुए कहती है कि मुझे अच्छा लगेगा मिसेस जियांग के साथ कोऑपरेट करके। एक सीन में हुई को दिखाया जाता है जो कि अपना बैग लेके उसके घर में आ जाती है और उसको याद आ जाता है जब वो स्कूल से आती थी और उसके मॉम डैड दरवाजे में खड़े होकर उसका वेट करते थे। वो सब इन्हीं बातों के बारे में सोच रही होती है कि तभी डोर ओपन होता है और मैंगो से बोलती है कि आपने नॉक क्यों नहीं किया, जिस पे फुयान उसे बोलती है कि मैं बस नॉक करने वाली थी। और तभी मैंगो उसको अपने साथ अंदर ले जाती है और हुई खड़ी सोच रही होती है कि अच्छा तो यहाँ पर ये मेरे घर में इतनी खुशी से अपने हस्बैंड के साथ रह रही है। वो उनकी बातें सुनी रही होती है कि तभी पीछे से उसका बेटा आता है और मैंग अपने बेटे से बोलती है कि अपनी न्यू टीचर से मिलो और वो हेलो हाई करने के बाद अपने बेटे को भेज देती है। और वो हुई को बोलती है कि अगर तुम मेरे बेटे को अच्छे से पेंटिंग सिखाओगे तो तुम्हें इसका बहुत बड़ा रिवॉर्ड मिलेगा। इसके बाद हुई को दिखाया जाता है जब वो पेंटिंग कर रही होती है और मैंग उसके पास आती है और पेंटिंग उठा के उसके सर पे दे मारती है और कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे धोखा करने की और इसकी तुम्हें बहुत बड़ी कीमत चुकानी होगी। और तभी हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है जब एक एग्जीबिशन में मैंग गई होती है और पेंटिंग लटकी हुई थी, तभी एक लड़की आके बोलती है कि, कि ये पेंटिंग तो हुई की है। ये सुन के मैंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो बोलती है कि नहीं ये मेरे बेटे ने बनाई है। जिसमें वो लड़की बोलती है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इतनी बड़ी पेंटर हुई कि आपको पेंटिंग की नहीं पहचान। और तभी हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जब मैंग को उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अपनी नैनी को बोल के कहती है कि इसके दोनों हाथ काट दो, जो मुझे धोखा देने की कोशिश करता है उसका यही अंजाम होता है। वही काफ़ी बोल रही होती है मगर वो उसकी एक नहीं सुनती। फिर मैंग का बेटा वहाँ आता है और वो ज़मीन पे गिरी अपनी पेंटिंग उठा के बोलता है कि मॉम मेरी पेंटिंग किसने गिराई। फिर मैंग बोलती है कि किसने कहा कि ये आपकी पेंटिंग है। तब उसका बेटा जायो बताता है कि मॉम आपको मेरा नेम नज़र नहीं आ रहा क्या। इसके बाद हुई को दिखाया जाता है जब वो मैंग के सामने खड़ी होती है और मैंग उसे बोलती है कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि ये पेंटिंग मेरे बेटे ने बनाई है, तुमने सिर्फ हुई की पेंटिंग क्यों सेलेक्ट की। जिसपे हुई उससे बोलती है कि मैंने आपसे पूछा था और आपने कहा था कि बस बनवा लो क्योंकि उसने वैसे भी सिर्फ एक प्रैक्टिस ही करनी है। मैंग उसे बोलती है कि अच्छा सॉरी जो मैंने किया, मैं आजकल प्रेग्नेंट हूँ तो मुझे अपने टेम्परमेंट का बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं, और नेक्स्ट टाइम के लिए अगर ऐसी कोई भी बात हो तो मुझे टाइम पर बता दिया करो और तुम जाके अपना ट्रीटमेंट करवाओ, मैं पेमेंट कर दूंगी। जिस पे हुई उसका शुक्रिया अदा करते हुए वहाँ से चली जाती है। तभी सामने से जियांग को दिखाया जाता है जब वो अंदर आता है और वो फौरन से मैंग के पास आता है कि क्या प्रॉब्लम है, तुम्हारी तबीयत कैसी है, मैं इतना परेशान हो गया था तुम्हारे लिए। वही वहाँ से जा ही रही होती है तभी वो वहीं पर रुक जाती है और वो जियांग को देखती है। तभी फ्लैशबैक में याद आ जाता है जब जियांग उसको फर्स्ट टाइम प्रपोज करना चाह रहा था। अगर हुई ने उसको ये सोच के मना कर दिया था कि मेरी फ्रेंड मैंग भी इसे पसंद करती है तो उसे शायद अच्छा ना लगे। अगर आज जियांग को यूं मैंग के साथ देखे उसको बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा होता है और तभी मैंग उसको बोलती है कि चलो हम रूम में चलते हैं और इसके साथ ही वो दोनों निकल जाते हैं।
इसके बाद रात का सीन दिखाया जाता है जब हुई अपने वॉशरूम में बात ले रही होती है और दूसरी तरफ मैंग और जियांग नाइट स्पेंड कर रहे होते हैं और वो दोनों एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं। वो लोग बेड पे होते हैं। तभी हुई उन दोनों को बाहर से यूं ही देख रही होती है जब जियांग उसको बोलता है कि बस इतना काफ़ी था, तुम प्रेग्नेंट हो, तुम्हारे लिए ये ठीक नहीं। मैंगो से किस करते हुए कहती है कि नहीं, मेरा अभी दिल नहीं भरा तुमसे, और हुई बाहर खड़ी ये सब देख रही होती है और तभी वो सोचती है कि तुम देखना कि मैं तुम्हारे इस प्यार को कैसे नफरत में बदलती हूँ और तुम्हें ये अपनी प्यारी बीवी यही बुरी लगने लगेगी। इसके बाद हुई को दिखाया जाता है जब वो जायो को गाइड कर रही होती है पेंटिंग के लिए, लेकिन कुछ देर बाद उनको दिखाया जाता है जब वो जायो टॉय के साथ खेल रहा होता है और हुई उसके पास बैठी होती है। मैंग उसके पास आती है और उसको खड़ा करके उसको एक जोरदार थप्पड़ मारती है और कहती है कि मैंने तुम्हें हायर किया इसलिए कि तुम मेरे बेटे को पेंटिंग सिखा सको, तुम यहाँ पे टाइम वेस्ट कर रही हो, तुम्हें क्या लगता है कि मैं इतने पैसे तुम्हें फ्री में दे रही हूँ। और तभी वो अपनी नेनिस को बुला के कहती है कि इसको उठा के बाहर फेंक दो। तभी यही सब चल रहा होता है कि तभी पीछे से जियांग आते हैं और वो बोलते हैं कि क्या हुआ, जिस पे वो बताती है कि देखो मैं इसको इतने ज़्यादा पैसे देती हूँ और ये यहाँ हमारे बेटे को स्पॉइल कर रही है। फिर जो कि पहले खामोश खड़ी होती है मगर वो फिर जियांग को बोलती है कि वो असली प्रॉब्लम ये थी कि ज़ाया फोकस नहीं कर पा रहा था और उसके फोकस के लिए मैंने कहा कि कुछ टाइम मैं उसको एंटरटेन करूँ, तभी मैंने उसको ये टॉय दिया। और तभी फ्लैशबैक में दिखाया जाता है पर जियांग और हुई कॉलेज में थे और तभी उसने उसको एक रोबोट गिफ्ट किया था और जियांग को वही याद आ जाता है और उसको समझ में आता है कि ठीक कह रही है, जब हम फोकस नहीं कर पाते तो हमें कुछ टाइम के लिए हमें यूँ टॉयज़ के साथ प्ले करना सही रहता है। जियांग का पॉइंट सुनने के बाद मैंग काफ़ी एम्बेरस हो जाती है और वो सोचती है कि इसके सामने अब मुझे कुछ नहीं कहना चाहिए और वो फ़ौरन से हुई को सॉरी करती है। सॉरी, मुझे समझ नहीं आई कि आप ये क्यों कर रही है, मुझे लगा आप मेरे बेटे का टाइम फजूल में वेस्ट कर रही हैं। तभी जियांग जायो को लेके वहाँ से चला जाता है। इसके बाद रात का सीन दिखाया जाता है। तो ये अपने रूम में बैठी होती है और वो सोच रही होती है कि मैं जिस स्पीड से काम कर रही हूँ मुझे नहीं लगता कि मैं आगे निकल पाऊंगी, जल्दी से अपने हाथ चलाने होंगे। वो यही सोच रही होती है कि तभी पीछे से जियांग आता है, उसके लिए मेडिसिन लेके आता है और वो उसको बोलता है कि सॉरी, मेरी वाइफ ने आज तुम्हें जान के एक थप्पड़ दे मारा, बस उसकी कंपनसेशन के लिए मैं ये लेके आया हूँ। फिर मौके का फ़ायदा उठाते हुए उसको बोलती है कि कोई बात नहीं, इतना तो चलता ही है। और वो उसको मेडिसिन पकड़ाते हुए उसके करीब होते हुए बोलती है कि आपकी वाइफ ने मुझे थप्पड़ मारा है तो उसकी कंपनसेशन में आपको ये मेडिसिन खुद लगानी होगी। और वो उसके काफ़ी करीब हो रही होती है जब जियांग उसको बोलता है कि तुम मेरी काफ़ी करीब आ रही हो, कुछ ख्याल करो मैं मैरिड हूँ, जिस पर वो बोलती है कि आप मैरिड हैं तो तभी आपको अपनी वाइफ की गलती की जगह आपको ये मेडिसिन खुद ही लगानी होगी। जब जियांग मेडिसिन लगा रहे होते हैं तो तब वो काफ़ी करीब होते हुए कहती है कि वैसे तो मेडिसिन से आराम मिल रहा है मगर आपके हाथों से मज़ा दोबाला हो रहा है। दूसरी तरफ मैंग को दिखाया जाता है जब नैनी रूम साफ कर रही होती है और वो नैनी को बोलती है कि जो टीचर मैंने हायर की है फुयान, उस पर स्पेशली नज़र रखना होगी, मुझे उसमें कुछ गड़बड़ लग रही है। कल से वो जो भी करेगी तुम उसके साथ रहोगी और मुझे उसकी पूरी रिपोर्ट चाहिए। पूरी रिपोर्ट मतलब वो सारा दिन जो भी करती है तुम्हें मुझे उस सब के बारे में इन्फॉर्म करना होगा। दूसरी तरफ जियांग को दिखाया जाता है जो कि हुई को बोल रहा होता है कि मुझे जल्दी से बताओ तुम्हारा यहाँ पर आने का मकसद क्या है।
हुए उससे पीछे होते हुए कहती है कि तुम तो बहुत ही बोरिंग रिएक्शन दे रहे हो और वो सोफे पे आके बैठ जाती है। तो वो बोलती है कि आज जो तुम्हारी वाइफ ने मेरे साथ किया, अगर तुम चाहते हो कि मैं वो सब भूल जाऊँ तो उसके लिए तुम्हें एक काम करना होगा। वो ये कि मुझे स्टडी जाने की परमिशन दे दे क्योंकि मैं ज़ायो को वहाँ लेके जाके कुछ आर्ट हिस्ट्री बताना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि जो आज साथ उसके साथ हुआ उसका असर उसके दिमाग पे रहेगा और वो फोकस नहीं कर पाएगा और आर्ट के लिए उसका फोकस रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप किसी चीज़ के बारे में इनसिक्योर है तो आप अपने सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट स्टडी से रिमूव करवा सकते हैं। इस पर जियांग उसको कोई जवाब नहीं देता और वहाँ से जाना ही लगता है कि तभी वो रुक के उसको बोलता है कि आइंदा के बाद मेरे इतने करीब आने के और अगर तुम कुछ प्लानिंग करके कुछ सोच रही हो तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, तो इसलिए ध्यान रखना इस सब चीज़ों का। और इसके साथ ही वो वहाँ से निकल जाता है। इसके बाद मैंग को दिखाया जाता है जिसको कुछ रिपोर्टर रोक के उसके उसके बुक के बारे में पूछ रहे होते हैं। वो सारी कुछ रिकॉर्डिंग होकर टीवी पे आ रहा होता है, जो कि दूसरी तरफ से हुई देख लेती है और हुई सोचती है कि ये मेरी मॉम का वर्क कॉपी करके इतनी फेमस हो रही है, इस सब पे मेरा हक है और मुझे ये सब कुछ इससे छीनना होगा। तभी उसको याद आ जाता है और कुछ सोचते हुए वो अपनी स्टडी की तरफ जाती है, जहाँ बाहर खड़ी नैनी को वो बोलती है कि मुझे अंदर स्टडी से कुछ आर्ट बुक्स चाहिए और इसके साथ ही वो अंदर चली जाती है। अंदर जाते ही उसको याद आ जाता है जब काफ़ी अर्सा पहले वो मैंग को अपने साथ स्कूल से लेके आई थी और उसको आते ही अपने स्टडी में लेके आई थी और वो मैंग से बोलती है कि तुम्हें यहाँ पर जो भी बुक पसंद है वो तुम रख सकती हो। ये घर सब कुछ पहले हुई का होता है जिस पे अब मैंग ने कब्जा कर लिया होता है और हुई अब छीनना चाहती थी उससे ये सब, तभी वो इस घर में आई थी। उसका आगाज़ वो यहीं से स्टार्ट करना चाहती थी। वो अभी अंदर ही होती है कि बाहर नैनी मैंग को कॉल करके बोलती है कि वही लाइब्रेरी में आ गई है और दूसरी तरफ मैंग सोच रही होती है कि ये अच्छा मौका है उसको रंगे हाथों पकड़ने का। तभी वो जियांग से बोलती है कि एक पार्टी के लिए जाना है तो आप काफ़ी लेट हो रहे हैं, चलते हैं। इसके साथ ही वो दोनों वहाँ से निकल आते हैं। दूसरी तरफ हुई लाइब्रेरी में बुक्स देख रही होती है और वो इसी में मसरूफ़ होती है कि बाहर मैंग और जियांग आ जाते हैं। मैंग बाहर खड़ी नैनी से पूछ रही होती है कि स्टडी में कौन है, जिस पर वो बताती है कि हुई है और मैंग काफ़ी खुश होती है कि अब पता चलेगा उसे। तो डोर ओपन करती है तो हुई सामने चेयर पे बैठी होती है और वो बुक रीड कर रही होती है और उसको देखते ही मैंग पूछती है कि तुम दरवाज़ा बंद करके अंदर क्या कर रही हो। फिर फ़ौरन से सॉरी बोलती है कि सॉरी मुझे काम करना चाहिए था, लेकिन ये बुक मुझे इतनी इंटरेस्टिंग लगी मैं यही पढ़ने लग गई। खुद को कवर करती है और मैंग जब देखती है तो ये उसी का नावल होता है और वो उसको अच्छा बनने के लिए वो गिफ्ट कर देती है ताकि जियांग उससे इम्प्रेस हो जाए। मैंग बोलती है कि ये बुक तुम रख सकती हो और इसके साथ ही मैंग और जियांग वहाँ से चले जाते हैं और जियांग को उस पर शक हो जाता है मगर वो कुछ नहीं बोलता। वो इसके बाद दोबारा से बैठ जाती है। तभी जियांग को दिखाया जाता है जो कि स्टडी में इंटर होता है और वो डोर क्लोज करता है। वो हुई के पास आता है और उसको बोलता है कि क्या मैं तुमसे पूछ सकता हूँ कि तुम्हारा यहाँ आने का मकसद क्या है। और तभी वो पीछे रैक की तरफ जाता है और वहाँ बुक्स उठाता है और बोलता है कि अगर तुम्हें लगा कि मैंने नोट नहीं किया तो ये तुम्हारी गलती थी, पहले मैंग थी इसलिए मैं कुछ बोला नहीं, लेकिन मुझे पता चल गया है कि तुम यहाँ क्या करने आई हो, क्योंकि अगर तुम आर्ट बुक लेने आई थी तो ये तो टेबल पड़ी पड़ी थी, तुम्हें ये बाकी बुक्स छेड़ने की क्या ज़रूरत थी। तभी हुई काफ़ी चालाकी से उसके करीब होते हुए बोलती है कि आप समझ जाए ना कि मेरा मकसद क्या है।
तभी बहुत चालाकी से वो उसके करीब होते हुए उस पर हाथ फेरते हुए कहती है कि मेरा मकसद सिर्फ तुम हो और मैं जानती हूँ कि तुम्हारी बीवी प्रेग्नेंट है, आजकल तुम्हें काफ़ी बेचैनी हो रही होगी, तुम्हारा ये मसला सॉल्व कर सकती हूँ। तभी जियांग उसका हाथ रोक लेता है और फ़ौरन से वहाँ से चला जाता है। बाहर खड़ी मैंग ये सब कुछ सुन लेती है, फ़ौरन से जियांग को आवाज़ देती है और जियांग आवाज़ ना देने पर वो स्टडी आ जाती है। जब वो देखती है कि जियांग चेयर पे बैठा बुक रीड कर रहा होता है, मैंगो से बोलती है कि मैंने आपको इतनी आवाज़ें दी, आप मुझे आवाज़ क्यों नहीं दे रहे? आपको पता नहीं है हमने पार्टी के लिए जाना है और आप यहाँ इतने सुकून से बैठे हुए हैं। फिर जियांग बोलता है कि अच्छा तुम जाओ मैं आता हूँ, जिसपे मैंगो के बोल के वहाँ से चली जाती है और उसके जाते ही हुई बाहर आ जाती है और बोलती है कि सिर्फ मैंने ही, आप भी मुझसे प्यार करते हैं, देखिए तो आप मुझसे प्यार करते हैं तभी तो आपने मुझे छुपाया, वरना आपको मेरी क्या परवाह। जिस पे जियांग बोलता है कि इस बार तो मैंने तुम्हें बचा लिया, लेकिन नेक्स्ट टाइम मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं बचाऊंगा और मैं तुम्हें यहाँ पे मजीद बिल्कुल भी नहीं रखने वाला, निकल जाओ यहाँ से। मैंग को बहुत गुस्सा आ रहा होता है, वो बाहर खड़ी ये सब सुन रही होती है और वो बोलती है कि देखना अब मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ। नेक्स्ट सीन में हुई को दिखाया जाता है जो कि शॉवर लेके बाहर आती है, फिर दो नैनीज आके उसको पकड़ के ले जाती हैं। दूसरी तरफ मैंग और जियांग नाइट स्पेंड कर रहे होते हैं। जब मैंग जियांग के काफ़ी करीब हो रही होती है और जियांग बोलता है कि तुम प्रेग्नेंट हो, ये सब करना हमारे लिए ठीक नहीं है। जिस पे मैंग बोलती है कि आप प्रॉमिस करें मुझसे कि आप किसी और की तरफ नहीं जाएंगे। जियांग बोलता है कि तुम पागल हो गई हो, मैं तुम्हारे अलावा और किसी से भी प्यार नहीं करता और ये सब कुछ मत सोचो तुम। फिर खड़ी हुई ये सब कुछ देख रही होती है और तभी मैंग बाहर आती है और वो बोलती है कि तुम्हें अब इस सब की सज़ा मिलेगी जो तुमने मेरे साथ किया। बोलती है कि आप क्या कह रही हैं, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रही, मैंने कुछ भी नहीं किया। मैंग बोलती है कि तुम्हें बहुत अच्छे से पता है कि मैं किसकी बात कर रही हूँ, तुम तो फिर तुम हो यहाँ बहुत प्यारी प्यारी और बहुत अमीर ज़ादियाँ आती हैं, मगर मेरे आगे उनकी नहीं चलती। जो कोई भी मुझसे जियांग को छीनने की कोशिश करेगा उसको इसकी सज़ा मिलेगी। और तभी वो नैनी को बोलती है कि इसको बाहर लेके जाओ ताकि इसकी आंखें खुलें। तभी नैनी तो उसको पकड़ के बाहर ले जाती है और बारिश में खड़ा कर देती है और बोलती है कि कल सुबह जल्दी आ जाना, क्लास के लिए लेट मत होना। तो वही छोड़ के चली जाती है। ऊपर जियांग ये सब कुछ देख रहा होता है और तभी मैंग उसके पास आती है और बोलती है कि आप जानते हैं कि मुझसे मेरे पेरेंट्स सब कुछ मुझसे छीन लिया गया, मेरे पास सिवाय तुम्हारे और कोई भी नहीं है और अगर कोई भी तुम्हें मुझसे छीनेगा तो मैं यही करूंगी। तभी उसको बोलती है कि चले हम सोते हैं और वो दोनों वहां से चले जाते हैं। सीन इवेंट का दिखाया जाता है जब होस्ट मैंग को स्टेज पे इनवाइट करते हुए कहता है कि आप स्टेज पे तशरीफ़ लेके आए क्योंकि जो बुक ले ली आपने लिखी आज उसका फाइनल रिलीज़ हो गया है। स्टेज पे आती है और वो बोलती है कि मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा पर आखिर पाँच साल बाद मेरी ये बुक कंप्लीट हो गई। पाँच साल मुझे इसलिए लगे क्योंकि मैं चाहती थी कि इस बुक की एंडिंग ऐसे हो ताकि मेरे सारे फैंस इससे सेटिस्फाई हो सके। फिर होस्ट बोलता है कि आपके हस्बैंड भी तो आपको सपोर्ट करने आए हैं। ये देख के मैंग भी काफ़ी खुश होती है और वो तब उसके बाद होस्ट बोलता है कि चलिए अब सब लाइन अप हो जाए ताकि आप लोग को आप लोग की फेवरेट ऑथर के हाथ से साइन शुदा बुक मिल सके। और तभी सब खड़े होते हैं और तभी पीछे से आवाज़ आती है कि लेली के ऑथर ने आप लोग के साथ एक झूठ बोला है। और पीछे से आवाज़ देने वाली कोई और नहीं बल्कि हुई होती है और वो अंदर की तरफ आती है और सब लोग मौजूद उसको हैरानी से देख रहे होते हैं। तभी हुई बोलती है कि ये जो सामने मैं खड़ी ड्रामा कर रही है कि ये लिली की ऑथर है तो ये एक झूठ बोल रही है। सब लोग काफ़ी बोल रहे होते हैं। तभी एक लड़का भी बोलता है कि ये क्या फजूल बात है, मैं तो पाँच साल से यही बुक रीड कर रहा हूँ और मुझे बहुत अच्छे से पता है कि ये इसी का ही काम है। इन भी बोलती है कि तुम जो भी बात कर रही हो सोच समझ के करना, क्योंकि ये तुम्हारा घर नहीं है जो तुम यहाँ पे कोई भी फजूल बात करोगी। हुई बोलती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अगर यहाँ बात करने के लिए आई हूँ तो मेरे पास कोई एविडेंस है तभी। और तभी वो एक फॉर्म दिखाती है जिसमें वो सबको दिखाते हुए बोलती है कि ये वो कॉपीराइट फॉर्म जिससे ये प्रूव हो जाएगा कि ये नॉवल इसका नहीं है। तभी आगे पीछे खड़े सब लोग बोलने शुरू हो जाते हैं कि ये तो इतनी रिच है, इसने इतनी छोटी हरकत क्यों की, और सब रिपोर्टर्स मैंग के पास जा रहे होते हैं। तो मैंग से पूछ रहे होते हैं कि ये सब कुछ सच है। मैंग काफ़ी परेशान हो जाती है और वो बोलती है कि हाँ ये सच है कि ये स्टोरी मेरी नहीं है, ये मेरी मॉम की स्टोरी है, मगर ये मैंने ही कंप्लीट की और मेरी मॉम की डेथ हो गई थी। तो वही दिल ही दिल में काफ़ी खुश हो रही होती है कि उसने ये तो एडमिट किया कि ये उसकी स्टोरी नहीं है। और तभी मैं हुई के पास आती है और बोलती है कि ये जिस कॉपीराइट की तुम बात कर रही हो मैं इसको नहीं मानती है, तुमने कोई ड्रामा ही लेके आया होगा। ये मेरा और मेरी मॉम का नॉवल है, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता कि ये कौन कंप्लीट करता है। जिस पे हुई बोलती है कि तो मैं यहाँ पर खड़ी हूँ तो इसका मतलब है कि मेरे पास कोई एविडेंस है, तभी मैं यहाँ पर खड़ी हूँ। तभी वो अपना फ़ोन निकालती है और उसमें रिकॉर्डिंग खोलती है। वो रिकॉर्डिंग किसी और की नहीं बल्कि हुई की मॉम की होती है और ये नॉवल लिली भी किसी और का नहीं बल्कि हुई की मॉम का होता है, मगर ये सब नहीं जानती थी। और तभी हुई रिकॉर्डिंग ऑन करती है जिसमें वो नॉवल वॉइस रिकॉर्डिंग में कंप्लीट हुआ होता है। ऑडियंस सब काफ़ी हैरान होती है और वो बोलती है कि ये तो वाकई रियल ऑथर की वॉइस है, इसको हम बहुत अच्छे से पहचानते हैं और हम उसके बहुत बड़े फ़ैन हैं। तभी सब लोग बातें शुरू कर देते हैं कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है कि एक माँ ने अपना नॉवल कंप्लीट कर लिया और उसकी बेटी को पता भी ना हो। सब लोग उसके पीछे काफ़ी बातें कर रहे होते हैं और मैंग काफ़ी परेशान हो जाती है और कुछ ऑथर फ़ौरन से जाके नॉवल पकड़ते हैं। वो देखते हैं कि एंडिंग चेंज होती है जिसमें उनको यकीन आ जाता है कि हुई सच बोल रही है और वो सब काफ़ी बातें कर रहे होते हैं कि मैंग ने इतना बड़ा धोखा दिया है, इसको पनिश ज़रूर करना चाहिए। और तभी रिपोर्टर उसके पास आती है और उससे पूछती है कि ये कैसे पॉसिबल है कि आपकी मॉम ने वो नॉवल कंप्लीट कर लिया और आपको पता भी नहीं चला। शायद आप अपनी मॉम का ही नाम बदनाम करना चाहती है, तभी आपने इतनी बुरी एंडिंग लिखी ताकि वो नॉवल फ्लॉप हो जाए। तब यही बातें पूछ रहे होते हैं, मैं काफ़ी परेशान होती है और तभी जियांग उसके पास आता है और सब रिपोर्टर्स को पीछे करता है और मैंग को वहाँ से ले जाता है। पीछे हुई खड़ी होती है और वो सोचती है कि अब तुम आगे आगे देखती जाओ कि मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ। इसके बाद जियांग और मैंग दोनों घर आ जाते हैं। जब मैंग काफ़ी शर्मिंदा होती है और वो जियांग से माफ़ी मांगना चाह रही होती है, जब जियांग खड़े होते हुए कहता है कि मैं वो सब डिस्कस नहीं करना चाहता और इसके साथ ही वो वहाँ से निकल जाता है। इसके बाद हुई को दिखाया जाता है जो कि मज़े से बैठी हुई ड्रिंक कर रही होती है कि तभी मैंग वहाँ पर आ जाती है और मैंग उसको बोलती है कि तुम्हारी हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी, तुमने इतना बड़ा मसला मेरे लिए क्रिएट कर दिया कि उसके बाद भी तुम यहाँ मुंह उठा के जियांग फैमिली में आ गई, तुम्हें डर भी नहीं लग रहा। फिर वही बोलती है कि इसमें डरने वाली क्या बात थी, जो सच था मैंने वही बता दिया और आपने ही तो कहा था कि मैं यहीं पे रहूंगी क्योंकि मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मैंग उससे बोलती है कि तुम हो कौन और तुम चाहती क्या हो। तभी हुई उसके करीब आते हुए उसको उसका असल नाम बताते हुए कहती है कि मैं यहाँ पर तुम्हारी हकीकत सबको बताने के लिए आई हूँ और मैं वो सब जानती हूँ जो तुम सबसे छुपाती फिर रही हो। और ये सुनते ही मैं काफ़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और वो चीखते हुए अपने नैनी को बुलाती है।
उनके आते ही उन्हें बोलती है कि हुई को उठा के बाहर फेंक दो, जिस पे हुई उनको रोकते हुए कहती है कि मैं खुद जा सकती हूँ। तभी वो मैंग को बोलती है कि कुछ दिनों बाद तुम्हें खुद ही मुझे बुलाना पड़ेगा, मगर मैं फिर नहीं आऊँगी। इसके साथ ही वो वहाँ से निकल जाती है। इसके बाद नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जब मैंग अपने बेटे के साथ ब्रेक के ब्रेकफास्ट कर रही होती है। तो वो लोग यूं ही ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं जब उसका बेटा उससे पूछता है कि मॉम टीचर फोयान अभी तक नहीं आई, जिस पे मैंग बोलती है कि मैंने उनको फायर कर दिया है, मैं तुम्हारा ये न्यू टीचर हायर कर लूँगी जो तुम्हें उससे भी ज़्यादा अच्छा पढ़ाएंगी। जिस पे जायो बोलता है कि नहीं, मुझे टीचर फोयान ही चाहिए। मैंग गुस्सा होते हुए बोलती है कि मैंने कह दिया ना कि वो नहीं आएगी तो वो नहीं आएगी। जिस पे जायो नाराज़ होते हुए कहता है कि आप बैड मम्मा हैं, मुझे आपसे बिल्कुल भी प्यार नहीं है, और इसके साथ ही वो निकल जाता है। उसका ये एटीट्यूड देख के मैंग बहुत परेशान हो जाती है और वो नैनी को बोलती है कि जाके देखो ये कुछ कर ना ले। एक सीन में जियांग को दिखाया जाता है जब वो आता है और वो जायो के बारे में पूछता है तो मैंग काफ़ी परेशान होती है और तभी पीछे से नैनी आके बताती है कि यंग मास्टर दो दिन से रूम में लॉक है, उन्होंने ना कुछ खाया है और ना कुछ पिया है। ये सुन के जियांग काफ़ी परेशान हो जाते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है जब हुई बैठी ड्रिंक कर रही होती है और तभी जियांग पीछे से आते हैं। हुई बोलती है कि मुझे पता था कि आप आज ज़रूर आएंगे। तभी जियांग बैठते हुए उसे बोलता है कि तुम्हें वाकई लगता है कि तुम वाकई इतनी अच्छी टीचर हो कि मुझे तुम्हें दोबारा से बुलाना चाहिए या तुम्हारे अलावा इस दुनिया में और कोई नहीं है। हुई बोलती है कि मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा, बस आप लोगों ने निकाल दिया और मैं आ गई। जिस पे जियांग बोलता है कि तुम एक बच्चे का इस्तेमाल कर रही हो इस सब में, जो कि बहुत ही लो क्लास हरकत है। हुई कहती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया, बस मैंने एक बच्चे को बहुत प्यार से और ऑनेस्टली पढ़ाया, तभी वो बच्चा मेरे साथ अटैच हो गया है। और तभी हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है जब हुई जायो को बोल रही होती है कि आपकी मॉम मुझे पसंद नहीं करती, वो मुझे निकाल देंगी, लेकिन आपने इंसिस्ट करना है कि मुझे मैम फुयान के साथ ही पढ़ना है। इस तरह से मैं वापस आ जाऊंगी और मैं आपको बहुत प्यार से पढ़ाऊंगी, और जायो उस पर ओके बोल देता है। इसके बाद प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जब जियांग हुई को बोलता है कि अगर तुम इतनी ही अच्छी टीचर हो तो तुम्हारा स्टूडेंट तुम्हें मिस कर रहा है, तुम वापस आ जाओ। जिस पे हुई बोलती है कि मुझे कोई भी मसला नहीं है वापस आने में, अगर मुझे निकालने वाली मैंग थी तो अब मैं वापस भी उसी के कहने पे जाऊंगी। जिस पे जियांग बोलता है कि ये पॉसिबल नहीं है। जिस पे हुई बोलती है कि ठीक है, मेरा आना भी पॉसिबल नहीं है। तभी सामने मैंग को दिखाया जाता है जब हुई उसको बोलती है कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि तुम आज मुझे निकाल रही हो और कुछ दिनों बाद तुम्हें खुद ही मुझे लेने के लिए आना होगा। ये सुन के मैंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो काफ़ी गुस्से से बोलती है कि तुम देखना कि तुम वापस आओ तो मैं तुम्हारा हाल क्या करती हूँ, तुम्हें तुम्हारी असलियत मैं दिखा दूंगी। ये काफ़ी रिलैक्स अंदाज में बोलती है कि तुम यहाँ पे रिक्वेस्ट करने आई हो मुझे वापस लेके जाने के लिए, तो तुम इस तरह से मुझसे बात नहीं कर सकती। और मैंग अपने इमोशंस को काफ़ी कंट्रोल करते हुए कहती है कि मैडम प्लीज़ आप मेरे साथ वापस आना पसंद करेंगी, मैं उस सब के लिए बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ जो हुआ। तभी नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है जब हुई अपना बैग लेके उधर एंटर होती है। सामने से ही जायो उसके पास आता है और वो जायो को प्यार कर रही होती है कि सामने स्टेयर्स में जियांग खड़ा उसे देख रहा होता है। के बाद जियांग रूम में आ जाता है जब उसके पीछे मैंग आती है और मैंग उसको सॉरी बोलती है कि सॉरी मेरी वजह से आपको इतनी शर्मिंदगी उस दिन उठानी पड़ी, लेकिन मैं भी क्या करूँ, मैं जॉब करना चाहती थी।
आपको तो पता है कि मैं पेंटिंग करती थी और आपकी मॉम को बचाते हुए मेरे हाथ पे लगी, इस वजह से मैं पेंटिंग नहीं कर पाती। बस मैं खुद को इंडिपेंडेंट बनाना चाहती थी और इसी कोशिश में ये सब हो गया। जियांग बोलता है कि तुम जानती हो तुम्हारी उस हरकत के बाद कंपनी की वैल्यू कितनी डाउन हो गई और मुझे कितना लॉस हो रहा है उस सब की वजह से। मैंग उसको सॉरी बोलती है कि सॉरी आइंदा की बात ये सब नहीं होगा, मैं तो बस सबको सपोर्ट करना चाहती थी और इसके साथ ही वो उसे हक करती है। नेक्स्ट सीन हॉस्पिटल का दिखाया जाता है जब मैंग अपने डॉक्टर से मिल रही होती है और उसको बोलती है कि मैं और आप भी जानते हैं कि मेरा हार्ट ठीक है, लेकिन आपको बहुत अच्छे से पता है कि अगर मेरा कोई फैमिली मेम्बर आपसे पूछे तो आपको पता होना चाहिए कि आपने क्या कहना है। फिर डॉक्टर ओके बोल देते हैं और मैंगो उसको कार्ड पकड़ा के वहाँ से जाने लगती है कि तभी दूसरी तरफ से हुई उसकी वीडियो बना रही होती है और हुई सोच रही होती है कि मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ कि तुम ये सारा ड्रामा सिर्फ इसलिए कर रही हो क्योंकि तुम्हें पेंटिंग करना नहीं आती, और अगर तुम्हें पेंटिंग करना नहीं आती तो तुम किसी तरह से भी हुई बनने का ड्रामा नहीं कर सकती और मेरी आइडेंटिटी लेने के लिए तुम्हें ये सब करना पड़ रहा है। इसके बाद हुई को जियांग की मॉम के साथ दिखाया जाता है जब वो दोनों बातें कर रहे होते हैं और तभी सामने से मैंग आ जाती है। कोई यूँ प्यार से बातें करते हुए देख के उसे बहुत गुस्सा आता है और वो मॉम से पूछती है कि मॉम आप यहाँ पर क्या कर रही हैं। इसमें मॉम बोलती है कि तुम डॉक्टर के पास गई थी तो मैंने सोचा कि मैं आके तुमसे पूछ लूँ कि तुम्हारा हाथ कैसा है, क्या तुम ड्राइंग कर सकती हो अब इससे। जिसमें मैंग बोलती है कि हाँ मैंने चेकअप करवाया, डॉक्टर कहते हैं कि तुम अब कभी भी इससे कुछ भी ड्रॉ नहीं कर सकती। मॉम कहती है कि ये तो बहुत बुरा हो गया तुम्हारे साथ, खैर कोई बात नहीं, तुम प्रेग्नेंट भी हो, तुम काफ़ी रेस्ट की ज़रूरत होगी, चलो तुम अपने रूम में आराम करो, वैसे भी कुछ दिनों में तुम्हारी बर्थडे है तो हम दोबारा मिलेंगे। उसके जाते ही वो हुई से बातें करने लगती है और हुई को बोलती है कि पता नहीं मुझे तुम क्यों इतनी अच्छी लग रही हो। जब हुई उसको बोलती है कि आपकी डॉटर इन लॉ की बर्थडे है, मुझे लगता है आप लोग को काफ़ी अच्छे से सेलिब्रेट करनी चाहिए, एक तो आप लोग का ग्रेट सन आने वाला है और दूसरा ये कि इस तरह से आप शो भी कर सकती हैं कि आप अपनी डॉटर इन लॉ से कितना प्यार करती हैं और सब लोगों को पता होना चाहिए इस बारे में। मॉम बोलती है कि मैं भी यही चीज़ सोच रही थी और तुमने तो बिल्कुल मेरी दिल की बात कह दी। नेक्स्ट सीन पार्टी का दिखाया जाता है जब मैंग खड़ी होती है और वो काफ़ी खुश होती है और उसके सब फ्रेंड्स आई हुई होती है। सब उसको बोल रही होती है कि हमने सुना है कि तुम प्रेग्नेंट हो और मैंग काफ़ी खुशी से उन सबको बता रही होती है कि हाँ आप लोगों ने ठीक ही सुना है। और तभी यूं ही पार्टी चल रही होती है कि इसके बाद जियांग और मैंग खड़े होते हैं और जियांग सबको बताता है कि मेरी वाइफ की तबीयत ठीक नहीं तो वो ड्रिंक नहीं कर सकती, तो उसकी जगह मैं आप सबके साथ ड्रिंक करूंगा और तभी वो सबके साथ ड्रिंक करता है। और इसके बाद वो सबको बताता है कि इसके साथ ही मैं आप लोग को एक और भी गुड न्यूज़ ऑफिशियली अनाउंस करना चाहता हूँ, वो ये है कि हमारी जियांग फैमिली में एक और मेंबर आने वाला है। वो सब काफ़ी खुशी से यही बातें कर रहे होते हैं कि सामने स्क्रीन पे वही वीडियो चलने लग जाती है जो कि हॉस्पिटल में हुई ने बनाई थी। सब देख लेते हैं और सब कहते हैं कि ये ड्रामा कर रही थी कि ये पेंटिंग और ड्राइंग नहीं कर सकती। तो तभी मॉम भी गुस्से से उसके पास आते हुए कहती है कि तुम जानती हो कि तुम इतने अरसे से झूठ बोलते रही हो और तुम्हारे इस झूठ ने मुझे कितना अफेक्ट किया, तुम जानती हो मुझे कितना गिल्ट फील होता था सिर्फ इस बात के लिए कि मेरी वजह से तुम अब पेंटिंग और ड्राइंग करने के लायक नहीं हो और ये सब एक ड्रामा है।
ये काफ़ी सारी बातें सुन के मैंग भी बोलने लगती है कि ये कोई मुझे फंसाना चाह रहा है, ये वीडियो फेक है। फिर सामने से हुई आती है और वो बोलती है कि अभी प्रूफ हो जाएगा कि ये वीडियो कितनी फेक है और सामने पुलिस आती है और वो पूछती है कि हमें मिसेस जियांग से कुछ बात करनी है और तभी जियांग फ़ौरन से आगे बढ़ते हुए कहते हैं कि क्या मसला है। जिसपे पुलिस बताते हैं कि हमें एक सर्जन का पता चला है जिन्होंने फेक रिपोर्ट आज बनाई है, तो बस उस रिलेटेड हमें कुछ क्वेश्चंस करने हैं, आप परेशान मत हो, आपकी कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है इसमें, बस हम ये चाहते हैं कि ऐसे ना हो कि पेशेंट को बाद में प्रॉब्लम हो। तभी हुई मैंग के करीब होते हुए उसको बोलती है कि मैंने तुम्हें कहा था ना, मेरी तुम्हारी हर हरकत पर बहुत अच्छे से नज़र है। और उनके जाते ही जियांग सब पार्टी मेंबर्स को बोलता है कि ये पार्टी यही पे ओवर होती है, अभी हमारे घर में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई तो ये हम बाद में रिस्केड्यूल करेंगे और इसके साथ ही वो सब लोग वहाँ से चले जाते हैं। जियांग हुई के पास आता है और उसको बोलता है कि तुम्हें वाकई लगता है कि तुम्हें हम यहाँ पर रहने देंगे अगर तुम्हारी यही हरकतें रहेंगी तो। वे बोलती है कि आप गलत समझ रहे हैं, मेरी कोई भी ऐसी हरकत नहीं की, हरकत अगर गलत की भी है तो आपकी वाइफ मैंग ने की है, तो मुझे लगता है कि आपको उसी से ही पूछना चाहिए। और तभी वो उसको ऑफर करती है कि चेस खेली जाए, जिस पे जियांग ओके बोल देता है और इसके बाद उन दोनों को दिखाया जाता है जब वो लोग चेस खेल रहे होते हैं। और उसके साथ चेस खेलते हुए जियांग को ऐसे लगता है ये तो बिल्कुल वैसे ही खेल रही है जिस तरह पहले मैंग खेलती थी। तभी बातों बातों में हुई उसको बोलती है कि मैंग तो बहुत अच्छी प्लेयर है चेस की, मुझे हैरानी है कि मैंने उसको कभी खेलते हुए देखा नहीं। और तभी जियांग को भी याद आ जाता है कि पहले तो मैंग खेलती थी, पता नहीं अब वो क्यों नहीं खेलती। वो लोग यूं ही खेल रहे होते हैं और बातें कर रहे होते हैं। जब वो हार जाते हैं और हुई उसको बोलती है कि आप आज लूज़र हैं और मुझे बहुत नींद आ रही है, मुझे जाना होगा। इसके साथ ही वो वहाँ से निकल जाती है। दूसरी तरफ मैंग को दिखाया जाता है जब वो घर में इंटर होती है, उसकी नैनी पीछे खड़ी बातें कर रही होती है कि मुझे तो लगता है कि मिस्टर जियांग अपनी वाइफ को डाइवोर्स दे देंगे, जो हरकत आज हुई उसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा एम्बेरस हुए। मैंग ये सारी बातें सुन रही होती है, उसको बहुत गुस्सा आता है और वो एक जोरदार थप्पड़ अपने नैनी को दे मारती है। मैंग सीधा मिस्टर जियांग के पास आ जाती है और मिस्टर जियांग उसको बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि हम चेस खेल लें। मैंग रेजिस्ट करना चाह रही होती है मगर जियांग उसको बिठा देता है और वो दोनों खेल रहे होते हैं और तभी मैंग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होती है। जियांग सब कुछ नोट कर रहा होता है और तभी वो हार जाती है और तभी जियांग उसको बोलता है कि मैं एक बार और खेलना चाहता हूँ। वो दोनों खेल रहे होते हैं और मैंग काफ़ी घबरा रही होती है, उसके हाथ बाकायदा कांप रहे होते हैं और तभी वो कहती है कि मैंने ज़्यादा अरसे खेला नहीं इसलिए मैं काफ़ी नर्वस हूँ। जियांग काफ़ी एक्सप्रेशनलेस होता है और तभी वो कहते हैं कि काफ़ी देर हो गई है, हमें सोना चाहिए और इसके साथ ही वो निकल जाता है। पीछे मैंग काफ़ी डर रही होती है और वो सोचती है कि कहीं जियांग को मेरी असलियत पता तो नहीं चल गई। नेक्स्ट मॉर्निंग मैंग अपनी असिस्टेंट को कॉल करते हुए बोलती है कि मैंने तुम्हें कुछ इन्वेस्टिगेशन करने का बोला था। दूसरी तरफ से जवाब मिलने पर मैंग बोलती है कि अच्छा ठीक है, मैं एक घंटे में तुमसे मिलती हूँ। इसके बाद हुई को दिखाया जाता है जब डॉक्टर ये उसे कॉल करके बोलता है कि मुझे कुछ लोग आपके बारे में पूछ रहे हैं। फिर हुई बोलती है कि आप उन्हें सच बता दें, जिस पे वो फोके बोल के फ़ोन रख देता है।
दूसरी तरफ मैंग को दिखाया जाता है जब वो डॉक्टर ली के पास जाती है और डॉक्टर ली उसके साथ काफ़ी फ्रैंक हो रहा होता है। फिर मैंग उसे कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देखती है। वो जब वो फाइल देखती है तो वो फाइल उसे हकीकत पता चल जाती है कि हुई कोई और नहीं बल्कि मैंग है, जिसने अपनी फेस सर्जरी करवा दी है। और तभी वो फ़ौरन से हुई के पास आती है जो कि उसके बेटे जायो की क्लास ले रही होती है। वो हुई को बोलती है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, जिस पे हुई बोलती है कि अगर बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं अभी पहले क्लास ले लूँ। मैंग बोलती है कि अगर इम्पोर्टेंट है तभी तो मैं तुम्हें डिस्टर्ब कर रही हूँ। इसके बाद वो उसको लेकर उसके रूम में आ जाती है और यहाँ आके मैंग हुई को सब कुछ बता देती है कि कैसे उसने उसके माँ बाप को इतनी चालाकी से अपनी जाल में फंसाया, फिर उन्हीं का ही कत्ल कर दिया और इतनी आसानी से वो यहाँ पर मैंग बनने का ड्रामा कर रही है। मगर हुई उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पा रही, हुई ये सब कुछ खामोशी से सुन रही है और वो उसको कोई रिस्पॉन्स नहीं देती। तभी मैंग उसको लेके बाहर टेरेस पे आ जाती है। मैंग सारी सच्चाई हुई को बता देती है और उसको बोलती है कि मुझे भी तुम्हारी सच्चाई पता चल चुकी है, मगर तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती क्योंकि जियांग तुम्हारी बात पे यकीन नहीं करेगा, क्योंकि तुम्हारा वो फेस नहीं रहा जिससे वो प्यार करता था। और आज तुम देखना कि तुम्हारे साथ होता क्या। और तभी सामने से उसको जियांग की गाड़ी आते हुए दिखाई देती है और वो नीचे छलांग मार देती है और वो नीचे गिरते ही सामने से जियांग भागता हुआ उसके पास आता है, वो उसको उठाता है और तभी वो बोलती है कि ऊपर खड़ी हुई ने मुझे धक्का दे दिया, नीचे फेंक दिया। जियांग जब देखता है तो वही ऊपर खड़ी होती है, वो सब कुछ देख रही होती है और जियांग उस वक्त बहुत गुस्से में होता है मगर उसे उठा के हॉस्पिटल ले जाता है। वो ये सब कुछ ऊपर से देख रही होती है और उसको बहुत गुस्सा आ रहा होता है कि ये कितनी अजीब सी औरत है। नेक्स्ट सीन में हुई सो रही होती है और जियांग ऑफिस से आता है और वो उसके पास आता है, उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। फ़ौरन से उसका ब्लैंकेट हटाते हुए कहते हैं कि तुम इतने सुकून से कैसे सो सकती हो, तुमने जो हरकत की उसके बाद तुम्हें नींद आ रही है क्या? तो एक काफ़ी रिलैक्स अंदाज में उससे बोलती है कि काफ़ी देर हो गई, आप लोग इतने लेट क्यों आए हो? जियांग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उसको गुस्से से बोलता है कि तुमने एक बच्चे का कत्ल किया और मैं तुम्हें इस सब के लिए बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और वही काफ़ी रिलैक्स होते हुए खड़े होकर उसके काफ़ी करीब होती है जब जियांग गुस्से से उसे पीछे फेंकता है और कहता है कि ये ड्रामा बंद करो, तुम्हें उस हर चीज़ का जवाब देना होगा। हुई को उसकी ये हरकत काफ़ी बुरी लगती है और वो काफ़ी इमोशनल होती है, मगर वो काफ़ी बर्दाश्त करते हुए खड़े होकर उसको दोबारा से बोलने लगती है कि अगर मैं तुम्हारी सच्चाई बता दूं कि मैं जो बनने की कोशिश कर रही है वो उसकी रियल आइडेंटिटी नहीं है और मैं जो तुम्हें इतनी अपनी अपनी लगती हूँ, अगर तुम्हें पता चल जाए कि मैं कौन हूँ तो तुम लोग का ये रिश्ता आज ही ख़त्म हो सकता है। ये बातें सुन के जियांग काफ़ी घबरा जाता है और वो उसको बोलता है कि मैं अपनी वाइफ से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और हम तकरीबन दस साल से एक साथ हैं। तुम्हें लगता है कि तुम्हारी इन फजूल बातों में आकर मैं उसको छोड़ दूंगा और तुम अपनी ये फजूल कोशिशें छोड़ दो और मुझे हकीकत बताने से अच्छा है कि तुम खुद थोड़े मैनर्स सीख लो। इसके साथ ही वो वहाँ से निकल जाता है। जियांग के जाने के बाद हुई ने उसके सर से दो बाल ले लिए होते हैं और वो बोलती है कि ये सब इतनी आसानी से ख़त्म होने नहीं दे सकती।
इसके बाद जियांग को दिखाया जाता है जब वो शॉवर ले रहा होता है और उसके जहन में वही सारी बातें घूम रही होती हैं जो कि हुई ने उसको बोली हुई थी।
जियांग शॉवर लेने के बाद बाहर आता है जब उसकी मॉम उसे कॉल करके पूछती है कि मुझे अभी पता चला है मेंग की तबीयत कैसी है। उसकी मॉम उसे बोलती है कि ये सब कैसे हो गया, जिसपे जियांग बोलता है कि हम मिलेंगे फिर मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। मॉम बोलती है कि तुम अपसेट मत हो और कोई भी ऐसा डिसीजन मत लेना जिसके लिए तुम्हें बाद में पछताना पड़े, और इसके साथ ही वो फोन रख देती है। जियांग का मूड काफी ज्यादा ऑफ होता है और वो वहीं बैठ के ड्रिंक कर रहा होता है। दूसरी तरफ हुई को दिखाया जाता है जो कि किसी को कॉल करके बोलती है कि मुझे पैटर्निटी टेस्ट करवाना है। नेक्स्ट सीन में जियांग को दिखाया जाता है जो कि मेंग के लिए सूप लेके आता है। उसको देख के मेंग फिर से एक्टिंग शुरू कर देती है कि मैं अपनी बेबी को खो के बहुत ज्यादा दुखी हूँ और तुम्हें देख के तो लगता ही नहीं कि, कि तुम्हें कोई दुख हो रहा है। जियांग उसकी ये सारी फजूल बातें सुन रहा होता है और तभी उसको बोल रहा है कि ऑफ कोर्स मेरा भी बेबी था, मुझे भी उतना ही दुख हो रहा है जितना तुम्हें, और तभी वो उसको सूप पकड़ा देता है। इतने में उसे कॉल आ जाती है और वो उसको इग्नोर करता हुआ बाहर चला जाता है। पीछे बैठी मेंग सोच रही होती है कि तुम्हें पाने के लिए मैंने अपने बच्चे का कत्ल कर लिया है और अब मुझे मजबूर मत करो कि मैं और भी टॉक्सिक हो जाऊं। दूसरी तरफ जियांग को फोन पे बताया जा रहा होता है कि कंपनी स्टॉक प्राइस बहुत ज्यादा लो हो गई है। ये सुनकर जियांग भी काफी ज्यादा परेशान हो जाता है और वो बोलता है कि जल्दी से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज करवाओ। और इसके साथ ही जियांग फोन रख देता है। दूसरी तरफ हुई को दिखाया जाता है जो कि देख के काफी हैरान होती है कि अच्छा तो अब प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। वो यूं ही बैठी अपना फोन देख रही होती है कि तभी हमारी एक न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है जो कि कोई और नहीं बल्कि यांग होते हैं, जिसका मेंग के साथ अफेयर चल रहा होता है, जो कि हुई को वहां देख के वहां से वापस आना चाह रहे होते हैं। जब हुई उसको पीछे से बोलती है कि आप अच्छे से सोच ले कि अब मामला आपके बेटे का भी है, और जिसपे वो काफी ज्यादा हैरान होता है। वो बोलता है कि इस सब का तुम्हें कैसे पता। वही कहती है कि क्या तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारी जो गर्लफ्रेंड है जिसके साथ तुम्हारा इतने अरसे से इनअप्रोप्रिएट रिलेशनशिप चल रहा है उससे तुम्हारा एक बेटा भी है, कि शायद उसने तुमसे ये बात छुपाई है। ये बातें सुन के जब भी हुई उसको बोलती है कि आप ये बैठ जाओ, मुझे तुमसे और भी काफी बातें करनी है। यांग तभी आके सामने बैठ जाता है और वही उसको ड्रिंक ऑफर करती है। वो दोनों बैठे होते हैं जब हुई उसको काफी इमोशनल ब्लैकमेल करते हुए कहती है कि तुम मेरी हेल्प करो ना करो, मगर मैंने हमेशा से आपको अंकल कह के ही पुकारा, आप मेरी हेल्प करें या ना करें, मैंने जब से भी आंखें खोली है मेरी मॉम ने मुझे यही सिखाया कि यांग तुम्हारे अंकल ही है और आप हमेशा ही मेरे लिए इतने ही रिस्पेक्टफुल रहेंगी। इसके बाद हुई को घर में दिखाया जाता है जब सामने से मेंग को नैनी लेके आ रही होती है। हुई के सामने खड़े होते हुए कहती है कि तुम देखना कि आज कॉन्फ्रेंस में मैं जाऊंगी और मैं सब कुछ क्लियर कर दूंगी और सारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएंगी। तो आज तुम्हारा इस घर में आखिरी दिन है क्योंकि इसके बाद मैं तुम्हें बर्दाश्त नहीं करूंगी। हुई बोलती है कि वो तो हम देख ही लेंगे कि किसका पहला और किसका आखिरी दिन है। इसके साथ ही मेंग वहां से चली जाती है। इसके बाद कॉन्फ्रेंस का सीन दिखाया जाता है। तो जियांग और मेंग बैठे होते हैं तभी जियांग सबको बोलता है कि मैं सब शेयर होल्डर से माफी मांगता हूँ क्योंकि ये सारा कुछ मेरी वजह से हुआ है और मैं इस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल हूँ और आप लोग का जितना भी लॉस हुआ है, आप लोग के जो भी क्वेश्चन है उसके लिए मैं आंसरेबल हूँ। तभी वो दोनों खड़े हो जाते हैं और वो सबसे माफी मांगते हैं और इसके बाद वो बोलते हैं कि जो भी क्वेश्चन है आप लोग पूछ सकते हैं, हम आपको जरूर जवाब देंगे। तभी वो सब क्वेश्चन करने लगते हैं कि सबसे पहले तो मेंग हमें ये बताए कि उसने इतना बड़ा धोखा क्यों दिया कि वो पेंटिंग नहीं कर सकती, उसने किसी और का नॉवल उठा के उसकी एंडिंग खुद कर दी, सब बातों का क्या मकसद है, वो करना क्या चाह रही है।
मैं काफी चालाकी से बात को कवर करती है। वो जानती थी कि सारी बात अब उस पे आने वाली है, तभी वो एक्टिंग करते हुए कहती है कि मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो। मैं जानती हूँ मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है, मैं सारी सारी रात नहीं सो पाती, इवन कि मैंने अपना बच्चा भी खो दिया। वो अभी यही ड्रामा कर रही होती है कि तभी पीछे से यांग और हुए आती है और यांग बोलती है कि ये औरत सब झूठ बोल रही है। सब लोग काफी हैरान होकर पीछे देखते हैं और मेंग भी काफी डर जाती है और तभी यांग सबके सामने आता है और तभी हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है। हुई यांग को बोलती है कि जाइयो आपका बेटा नहीं है, वो आपसे झूठ बोलती रही है, वो बस ये चाहती है कि आपसे उसको अच्छा पैसा और तालीम मिले। मेंग सिर्फ पैसे से ताल्लुक रखती है और किसी चीज से भी नहीं। पिछले दस सालों से आपको धोखा देती आ रही है, वो आपसे प्यार ही नहीं करती, उसका बचपन का प्यार सिर्फ जियांग है, वो कॉलेज से मेरे साथी, मैं बहुत अच्छे से उसे जानती हूँ। के बाद प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जब हुई यांग को बोलती है कि मैं चाहती हूँ कि आप सबके सामने वो सारी बातें बताएं जो आप जानते हैं। और तभी यांग बताने लगता है कि ये जो बनने की एक्टिंग कर रही है, मेंग इतने अरसे से बनी हुई फिर रही है, ये मेंग नहीं है बल्कि ये एक मामूली सी लड़की चेंग है। तभी मेंग उसको रोकते हुए कहती है कि तुम अच्छे से सोच लो तुम क्या कह रहे हो, क्योंकि तुम्हें इस हर चीज का जवाब देना होगा। यांग बोलता है कि मैं जानता हूँ कि मैं क्या बोल रहा हूँ और मैं जो भी बोल रहा हूँ वो बिल्कुल सच है, और वो यही कि तुम मेंग नहीं होगा कि तुम सिर्फ एक ड्रामा कर रही हो। ये सुनते ही जियांग खड़ा हो जाता है। मेंग बोलती है कि ये सब झूठ है और तभी हुई आगे बढ़ते हुए डॉक्यूमेंट्स रखती है टेबल पर, जिसको देखने के बाद जियांग को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो मेंग से बोलता है कि तुम इतने अरसे से मुझसे झूठ बोलती आ रही हो। ये सारी बातें सुन के सब लोग काफी शॉक्ड होते हैं जब हुई यांग को बोलती है कि तुम वो सब कुछ बताओ जो तुम जानते हो। ये सुनते ही मेंग काफी डर जाती है और वो फौरन से यांग के पास जाती है कि प्लीज तुम कुछ भी मत बोलो, ये सब कुछ गर्क हो जाएगा। यांग उसको हिट करते हुए पीछे फेंक देता है कि पीछे हटो, तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारा मजीद ट्रस्ट करूंगा। और उसके साथ ही यांग बताने लगता है कि ये लड़की जो कि इतने अरसे से मेंग यहाँ बनी फिर रही है, ये एक मामूली गांव की लड़की थी जो कि यहाँ शहर से पढ़ने के लिए आई थी और इसकी हेल्प किसी और ने नहीं बल्कि हुई ने की थी। हुई की इसकी लिन फैमिली और सब कुछ उसी का था। मेंग ने अपनी फेस सर्जरी करवा के उसे उसके पेरेंट्स इवन के उसका बॉयफ्रेंड भी उससे छीन लिया था और उसके यकीन के लिए यही काफी है कि उसने अपनी मॉम का नॉवल उठा के उसको अपने नेम से पब्लिश करने की कोशिश की। और दूसरा, आप लोग को भी पिछले दिनों पता चल तो गया होगा कि उसने पेंटिंग से बचने के लिए अपना हाथ जख्मी कराने का ड्रामा किया है, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसको पेंटिंग नहीं आती थी और हमारी हुई पेंटिंग में काफी एक्सपर्ट थी। उसको डर था कि वो पकड़ी जाएगी और इसीलिए उसने ये सारे ड्रामे रचाए। सब लोग ये सारी सच्चाई सुन रहे होते हैं और मेंग शर्मिंदगी के मारे अपना फेस को कवर कर लेती है। तभी एक रिपोर्टर आगे बढ़ते हुए यांग को बोलता है कि बातें जो आप कर रहे हैं इसमें कितनी सच्चाई है, जिसमें वो बोलता है कि ये सारी बातें सच्ची है, मैं हुई को बचपन से जानता हूँ। तो मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी कि मैं मेंग की बातों में आ गया और मैंने ये सच्चाई आप लोग को पहले नहीं बताई। एक बात ये कि हुई कि पेरेंट्स का कत्ल करने वाला भी कोई और नहीं बल्कि यही मेंग थी और मेंग तभी बोलती है कि ये सब झूठ बोल रहा है।
वो खड़े होते हुए हुई को बोलती है कि तुम्हारे पास क्या सबूत है इन सब के लिए? अगर मैं ये सब कुछ मानने से इनकार कर दूं तो? वैसे भी मैंने ये कुछ भी नहीं किया और जेल मैंने ही बल्कि तुम जाओगे क्योंकि तुम मुझे ब्लेम कर रहे हो। हुई बोलती है कि मैं जानती थी कि तुम कभी भी ये एडमिट नहीं करोगे कि ये सब कुछ तुमने किया, तभी वो अपना फोन निकाल के रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देती है। रिकॉर्डिंग सब लोग सुन रहे होते हैं जिसमें मैंग ने खुद ही इकरार किया होता है कि ये सारे काम उसने किए हैं। ये सारी बातें सुनने के बाद मैंग उससे हाथ से फोन छीनना चाहती है, जब वो पीछे करते हुए कहती है कि मैं जानती थी कि तुम इतनी आसानी से ये सब बातें मानोगी नहीं, तभी मुझे इतना ड्रामा करना पड़ा और एज अ ट्यूटर तुम्हारे घर आना पड़ा। मैंग को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और तभी वो कैमरामैन का कैमरा उठा के उसको मारने ही लगती है कि तभी जियांग फौरन से आगे बढ़ता हुआ उसको बचा लेता है और वो उसको लग जाती है। तभी जियांग गुस्से से पीछे मुड़ता हुआ मैंग को एक थप्पड़ दे मारता है और उसको बोलता है कि तुम कितने बेशर्म लड़की हो, इतने राज खुल जाने के बाद भी तुम नहीं सुधर रही। मैंग को काफी ज्यादा बुरा लगता है और वो बोलती है कि तुम मुझे ऐसे कैसे ट्रीट कर सकते हो, मैं तुम्हारे बेटे की बायोलॉजिकल मदर हूँ। जियांग बोलता है कि मैं बहुत ज्यादा शर्मिंदा हूँ तुम जैसी लड़की से शादी करने पर। यही बातें कर रहे होते हैं तभी हुई उसको बोलती है कि पहले तो तुमने यांग को बोला था कि ये जायो उसका बेटा है और अब तुम जियांग से बोल रही हो कि ये उसका बेटा है, तुम डिसाइड कर लो पहले। सुन के मैंग को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो बुई को बोलती है कि तुम अपना मुंह बंद करो, ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है। वो काफी ज्यादा बोल रही होती है और तभी पुलिस आगे बढ़ते हुए उसके हाथों को हथकड़ी से बांधते हुए उसको ले जाती है और तभी इंस्पेक्टर आगे बढ़ते हुए हुई को बोलता है कि आपको हमारे साथ आना होगा, हमें कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी है। तो यांग उनके साथ चला जाता है और हुई भी जाने लगती है जब जियांग उसका हाथ पकड़ते हुए बोलता है कि अगर वो रियल मैंग नहीं है तो तुम होगी, जिसपे हुई इसको कोई भी जवाब नहीं देते हुए अपना हाथ छुड़ा के वहां से चली जाती है। इसके बाद हुई एक फ्लावर बुके लाके अपने मॉम डैड की ग्रेव पर लाती है और उनको बोलती है कि आज मैंने आप लोगों का बदला ले लिया और मेरी अब वो हालत नहीं रही कि मैं ये सब का मुकाबला कर सकूं और मैं भी बहुत जल्दी आप लोग के पास आऊंगी। तो साथ ही उसे खफरिंग स्टार्ट होती है जिससे उसके मुंह से ब्लीडिंग आने लगती है और तभी वो वापस जाने के लिए मुड़ती है और वो देखती है कि पीछे उसके जियांग खड़ा होता है। इसके बाद वो खड़ी होती है और तभी जियांग उसके पास आता है और उसको बोलता है कि ये रहा तुम्हारा फेवरेट मिल्क जो कि तुम अक्सर पिया करती थी। हुई उसका हाथ पीछे करते हुए कहती है कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि मैं मैंग नहीं हूँ, मेरी सिर्फ शक्ल उससे मिलती है और वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी, उसने मुझे पैसे दिए थे इस सब का बदला लेने के लिए और मुझे लगता है कि मैंने अपना काम कर लिया, प्लीज आप मुझे तंग मत करें। जियांग बोलता है कि मैं जानता हूँ कि तुम अब भी मुझसे नाराज हो, प्लीज ऐसा मत करो, मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ और यही वजह है कि हम शक्ल मैंग के साथ मैंने दस साल गुजार दिए, मुझे लगा कि वो तुम हो और मुझे कभी पता ही नहीं चल सका। हुई बोलती है उस रात जब मैंग ने मेरा कत्ल करना चाहा तो उस रात तुम और मैंग दोनों डेट पर थे और कोई भी नहीं था जो मुझे बचा सके और इसके साथ ही वो वहां से चली जाती है। नेक्स्ट सीन ऑफिस का दिखाया जाता है जब जियांग खड़ा होता है और उसके असिस्टेंट आके उसको डीएनए रिपोर्ट दिखाती है और वो देखने के बाद जियांग को यकीन आ जाता है कि वाकई जायो उसका बेटा नहीं है। को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपने असिस्टेंट से बोलता है कि दस मिनट के अंदर अंदर ये न्यूज चाहिए कि मैंग को फांसी की सजा सुना दी गई है। और वो भी अपना बैग लेके जा रही होती है कि भी रास्ते में उसको खबर सुनने को मिलती है कि मैंग को फांसी सुना दी गई है।
और तभी हुए को कॉल आती है और उससे पूछा जा रहा होता है कि तुम कहाँ जा रही हो, तुम्हें अपना ट्रीटमेंट करवाना चाहिए, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। हुई बोलती है कि मुझे कुछ भी नहीं हुआ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे जाना है यहाँ से, मुझे अपनी ज़िंदगी जीनी है। इसी तरह जियांग ऑफ़िस में बैठे होते हैं, जब उसकी असिस्टेंट उसको आके बताती है कि ये कंफर्म हो गया कि हुई मैंग है। ये सुन के जियांग फ़ौरन से खड़ा हो जाता है और उसकी असिस्टेंट उसे बताती है कि वो फ़्लाइट के लिए जा रही है। उनकी आज की ही टिकट थी, बस हमें थोड़ा लेट पता चला है और ये सुनते ही जियांग फ़ौरन से वहाँ से भाग जाते हैं। वो एयरपोर्ट पहुँचे है, लेकिन उसके असिस्टेंट को बताती है कि हम लेट हो चुके हैं, वो निकल चुके हैं, जिसपे वो बोलता है अपनी असिस्टेंट को कि इसे नेक्स्ट फ़्लाइट की टिकट बुक कराओ, मुझे जल्दी से उसके पीछे जाना होगा। और उसके असिस्टेंट ओके बोलती थी और जियांग वही खड़ा सोच रहा होता है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मैं बहुत जल्दी आ रहा हूँ तुम्हारे पास, बस तुम मेरा वेट करना। और इसी के साथ हमारा ये ड्रामा एंड हो जाता है। और अगर आप लोग को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।